हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को biharimedia की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, नीतीश कैबिनेट की बैठक में खुला नौकरी का पिटारा, पचपन सौ से अधिक पदों पर होगी भर्ती, गृह विभाग और मेट्रो में बम्पर बहाली। जी हां, बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है, जहां मुख्य सचिवालय में चल रही नीतीश कैबिनेट की अहम बैठक खत्म हो गई है। बैठक में कुल 35 एजेंडों पर मुहर लगी है। मंत्री परिषद की इस अहम बैठक में नौकरी का पिटारा खुला है। राज्य के विभिन्न विभागों में हजारों पदों पर बहाली की स्वीकृति मिली है। गृह विभाग और स्वास्थ्य विभाग के अलावा पटना मेट्रो में भी बहाली की स्वीकृति मिली है। विभिन्न विभागों में लगभग पचपन सौ से अधिक पदों को सृजित करने की स्वीकृति मिली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गृह विभाग में खाली पड़े दो सौ अठारह पद, पटना मेट्रो में एक सौ अट्ठासी पद, मत्स्य प्रसाद पदाधिकारी के दो सौ चौसठ पद, नगर विकास एवं आवास विभाग में पैंतालीस सौ तीन पद और स्वास्थ्य विभाग में चार सौ तीन पदों को भरने की स्वीकृति मिली है। बड़ी खबर, पंचायत चुनाव के दौरान कोरोना से कर्मी की मौत होने पर दिए जाएंगे तीस लाख रुपए, कैबिनेट बैठक में लिया गया फैसला। जी हां, बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में बुधवार को राज्य कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में यह फैसला हुआ कि पंचायत चुनाव के दौरान कोरोना वायरस से कर्मी की मौत होने पर उसके परिजनों को तीस लाख रुपए मिलेंगे। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने बताया कि कोरोना से लड़ाई को लेकर अस्सी करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। इससे कोरोना नियंत्रण को लेकर आवश्यक सामग्री की खरीद होगी। नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, बेरोजगारों को हर महीने दिए जाएंगे एक एक हजार रुपये। जी हां, बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक में सरकार राज्य के बेरोजगार युवाओं के लिए तोहफा लेकर आई है। सरकार ने बिहार में बारहवीं पास एक लाख युवाओं को स्वयं सहायता भत्ता देने का फैसला लिया है। इस संबंध में योजना एवं विकास विभाग ने अपने आदेश में मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना को अगले पाँच साल तक बढ़ा दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत अब पहले की तरह बीस से पच्चीस साल के बारहवीं पास बेरोजगार युवाओं को रोजगार की खोज में मदद करने के लिए रोजगार भत्ता दिया जाएगा, जो कि हर महीने एक हजार रुपये का होगा। बिहार कैबिनेट की बैठक में बड़ा फैसला, गाड़ियों के फिटनेस प्रमाण पत्र का जुर्माना भी घटा। जी हां, कल हुई कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया कि फिटनेस प्रमाण पत्र की वैधता समाप्ति के बाद विलंब के प्रत्येक दिन के लिए पचास रुपये फाइन को 30 सितंबर 2021 तक कम किया गया है। दो पहिया और तीन पहिया परिवहन के लिए फाइन पचास रुपये प्रतिदिन थे, इसे दस रुपये किया गया है। इसी तरह व्यावसायिक ट्रैक्टर के लिए पचास रुपये प्रतिदिन को घटाकर पंद्रह रुपये प्रतिदिन, छोटे चार पहिया परिवहन वाहन के लिए पचास रुपये प्रतिदिन को घटाकर बीस रुपये प्रतिदिन किया गया है और भारी व्यावसायिक परिवहन वाहन और अन्य वाहनों के लिए यह फाइन पचास तीस रुपये प्रतिदिन तक किया गया है। बिहार में फिर महंगा हुआ बालू, नीतीश सरकार ने बंदोबस्ती राशि में 50 फीसदी का किया इजाफा। जी हां, बिहार में एक अप्रैल यानी गुरुवार से बालू एक बार फिर महंगी हो जाएगी। राज्य सरकार ने बालू बंदोबस्ती की राशि 50 फीसदी बढ़ाने का फैसला किया है। कैबिनेट की बैठक में 1 अप्रैल 2021 से लेकर 30 सितंबर 2021 तक के लिए बंदोबस्ती राशि 50 फीसदी बढ़ाकर अवधि विस्तार करने की स्वीकृति दे दी है। साथ ही साथ परिवहन विभाग में बालू और गिट्टी ले जाने के लिए विशेष परिस्थितियों में बस्तर जिले के चौसा में बन रहे थर्मल पावर प्रोजेक्ट को देखते हुए निर्धारित शर्तों पर चौदह चक्के और इससे ऊपर वाले ट्रकों से अनुमान क्षमता के अनुरूप परिवहन की मंजूरी दी है। बिहार में नहीं लगेगा लॉकडाउन, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का बड़ा बयान। देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर बड़ी तेजी से फैल रही है। होली के कारण बिहार में भी इन दिनों पॉजिटिव मरीजों की संख्या में काफी हुआ है। राज्य के अंदर कोरोना संक्रमण की रफ्तार तेज हो गई है। बिहार सरकार की ओर से तमाम उपाय किए जा रहे हैं और लोगों से भी एहतियात बरतने की बार अपील की जा रही है। इसी बीच बिहार सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने एक बड़ा बयान दिया है। मंगल पांडे ने कहा कि फिलहाल बिहार में लॉकडाउन नहीं लगाया जाएगा। आपको बता दें कि देश के कई शहरों में नाइट कर्फ्यू और आंशिक रूप से लॉकडाउन लगाया गया है। दूसरी तरफ बिहार में डराने लगा है कोरोना संक्रमण का चढ़ता ग्राफ। बहत्तर घंटे में छह सौ चौंसठ कोरोना संक्रमित मिले। संक्रमितों में सत्तर प्रतिशत दूसरे प्रदेशों से आने वाले। जी हाँ, बिहार में पिछले बहत्तर घंटे में एक लाख पैंसठ हजार नब्बे सैंपल की कोरोना जांच की गई। इनमें राज्य भर में छह सौ चौंसठ नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। इनमें करीब सत्तर फीसदी संक्रमितों की पहचान दूसरे राज्यों से आने वालों की हुई है। इस दौरान राज्य में कोरोना संक्रमण की दर जीरो दशमलव फोर फीसदी रही, जो कि जब संक्रमण के सर्वाधिक मामले आ रहे थे उस दौरान के संक्रमण की दर जीरो दशमलव पाँच फीसदी के करीब है। आपको बता दें कि आधिकारिक सूत्रों के अनुसार नए कोरोना संक्रमित में सत्तर फीसदी कोरोना संक्रमित दूसरे राज्यों से आने वाले हैं। इनमें महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, दिल्ली, पंजाब, मध्य प्रदेश इत्यादि राज्यों से आने वाले यात्री शामिल हैं। राज्य में कोरोना संक्रमित की स्वस्थ होने की दर अभी अंठानवे दशमलव पचासी फीसदी है।
बिहार में ही परीक्षा केंद्र बनाने को लेकर लिखा गया पत्र। जी हां, रेलवे ने एनटीपीसी के छठे चरण की परीक्षा को लेकर अब बिहार के उम्मीदवारों में परीक्षा के सेंटर अन्य प्रदेशों में दिए जाने से इसका विरोध शुरू हो गया है। आपको बता दें कि एक अप्रैल से आठ अप्रैल तक परीक्षा होनी है। प्रवेश पत्र भी जारी कर दिया गया है। इसके लिए बिहार में भी विभिन्न जिला मुख्यालयों में सेंटर बनाए गए, लेकिन राज्य के उम्मीदवारों को दूसरे राज्य में परीक्षा केंद्र होने पर उन लोगों पर नाराजगी जताई है। रेल मंत्रालय को इन अभ्यर्थियों ने पत्र लिखकर कहा है कि कोरोना का खतरा बढ़ गया है, ऐसे में दूसरे प्रदेश में परीक्षा केंद्र देने से परेशानी होगी, इससे कोरोना संक्रमण का खतरा भी बन रहा है। ऐसे में अविलंब राज्य में ही परीक्षा केंद्र बनाने की कार्रवाई केंद्र सरकार की ओर से की जानी चाहिए। बड़ी खबर, घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत में दस रुपए की कमी, एक अप्रैल से हो रहा है सस्ता। जी हां, घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत में कमी की गई है। रसोई गैस की कीमत दस रुपये प्रति सिलेंडर घटाई गई है। नई कीमतें एक अप्रैल 2021 से प्रभावी ढंग से लागू होगी। इस बात की जानकारी इंडियन ऑयल लिमिटेड ने दी है। बिहार में पहली अप्रैल से केवल ऑनलाइन आवेदन पर ही बनेगा दिव्यांग का यूडीआईडी कार्ड, फ्री नंबर जारी। जी हां, राज्य के दिव्यांग जनों का विशिष्ट पहचान पत्र यानी कि यूडीआईडी कार्ड का निर्माण पहली अप्रैल के बाद से ऑनलाइन सत्यापित दिव्यांगता प्रमाण पत्र के बाद ही मान्य होगा। ऑफलाइन आवेदन के आधार पर यूडीआईडी कार्ड का निर्माण नहीं किया जाएगा। इसके लिए दिव्यांग जनों को निर्धारित स्थल पर आवेदन करके अपने आवश्यक दस्तावेज को ऑनलाइन अपलोड कराना होगा। यूडीआईडी कार्ड बनाने की प्रक्रिया आरंभ करने का निर्देश स्वास्थ्य विभाग द्वारा सभी जिलों को भेज दिया गया है। इसके साथ ही बताया गया है कि दिव्यांग जनों को प्रत्येक सोमवार और बृहस्पतिवार को 10 बजे से 2 बजे तक राज्य के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों, सभी सिविल सर्जन कार्यालय और सभी बुनियादी केंद्रों पर आवेदन स्वीकृत किया जाएगा। बिहार में आज से शिक्षकों का होगा टीकाकरण, सभी जिलों के डीएम और डीओ को निर्देश जारी। जी हां, देश भर में आज यानी एक अप्रैल से कोविड वैक्सीनेशन के फेज थ्री की शुरुआत हो रही है। इस चरण में 45 से ज़्यादा उम्र के सभी लोगों को वैक्सीन लगेगी। इधर बिहार सरकार ने एक बड़ा निर्णय लिया है। सरकार ने सभी जिलों के डीएम और डीईओ को निर्देश जारी किया है कि आज से राज्य के सभी शिक्षकों का भी टीकाकरण किया जाएगा। बिहार के शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव और स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव ने संयुक्त रूप से सभी जिलों के जिलाधिकारी और जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखकर जिले में टीकाकरण की व्यवस्था करने का निर्देश दिया है। शिक्षा विभाग की ओर से सभी शिक्षकों और शिक्षा विभाग के कर्मचारियों को टीकाकरण का निर्देश दिया गया है।
पटना की तर्ज पर बिहार के इन शहरों में भी बनेंगे एलिवेटेड रोड, जाम से मिलेगी मुक्ति। जी हाँ, राजधानी पटना की तर्ज पर बिहार के अन्य शहरों में भी एलिवेटेड रोड बनाए जाएंगे, खासकर वैसे शहर जहां अभी जाम की समस्या अधिक हो रही है। पहले चरण में ऐसे छह शहरों की पहचान की गई है। आने वाले दिनों में इस संख्या में वृद्धि होना तय है। आपको बता देंगे जहां एलिवेटेड रोड का निर्माण किया जाएगा उसमें भागलपुर, बेगूसराय, गोपालगंज, दरभंगा, मुजफ्फरपुर और गया शामिल है। अधिकारियों के अनुसार एक अप्रैल से शुरू होने वाले वित्तीय वर्ष में ही इन शहरों की सड़कों का अध्ययन किया जाएगा। बड़ी खबर, सरकार ने पैन और आधार को लिंक करने की समय सीमा बढ़ाई, अब 30 जून तक हुई आखिरी तारीख। जी हां, सरकार ने पैन को आधार के साथ लिंक करने की तारीख बढ़ा दी है। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते इसकी तारीख बढ़ाकर 30 जून तक कर दी है। पहले पैन और आधार को 31 मार्च यानी कल तक लिंक करना था। आखिरी दिन लोगों को पैन और आधार लिंक करने में दिक्कतें भी आ रही थी। दरअसल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की आधिकारिक वेबसाइट ठीक से काम नहीं कर रही थी। सोशल मीडिया के जरिए लोग इस परेशानी को लेकर शिकायत भी कर रहे थे। हालांकि अब सरकार ने पैन आधार लिंक करने की तारीख आगे बढ़ाकर करदाताओं को राहत दी है। इसके अलावा आपको जानकारी के लिए बता दें कि पैन और आधार लिंक न करने पर एक हजार रुपये जुर्माना का प्रावधान है। बड़ी खबर, 12 से 15 साल के बच्चों के लिए आ गई कोरोना वैक्सीन, फाइजर ने कहा 100 प्रतिशत असरदार। जी हां, वैक्सीन बनाने वाले अमेरिकी कंपनी फाइजर इंक और बायोनटेक एसई ने हाल ही में 12 साल से कम उम्र के बच्चों पर वैक्सीन का ट्रायल शुरू किया था। कंपनी ने किया है कि 12 से 15 साल तक के बच्चों के लिए कोरोना वैक्सीन 100 प्रतिशत असरदार है। आपको बता दें कि अमेरिका में 16 वर्ष और उससे अधिक उम्र के युवाओं को फाइजर की वैक्सीन दी जा रही है। कंपनियों को उम्मीद है कि 2022 तक टीकाकरण की उम्र को बढ़ा दिया जाएगा। भारत में फिलहाल 45 साल से अधिक उम्र और फ्रंट लाइन वॉरियर्स को टीके लगाए जा रहे हैं, बच्चों को टीके नहीं दिए जा रहे हैं। और अंत की बड़ी खबर, बिजली बिल 15 दिन में नहीं भरने पर अब डेढ़ प्रतिशत सरचार्ज, चार्जिंग स्टेशन खोलने वाले का फिक्स चार्ज माफ। जी हाँ, राज्य में आज से बिजली की नई दर लागू हो रही है। इस बदलाव का असर 1 अप्रैल 2021 यानी आज से 31 मार्च 2022 तक राज्य के एक करोड़ छियासठ लाख साठ हजार पाँच सौ इकचालीस उपभोक्ताओं पर पड़ेगा। राज्य के पोस्टपेड उपभोक्ताओं को बकाया बिल पर डेढ़ फीसदी सरचार्ज देना होगा। कारण बिहार विद्युत विनियामक आयोग ने साउथ और north Bihar power distribution company का प्रस्ताव मंजूर कर लिया है। अब तक बकाया बिजली बिल एक दशमलव पच्चीस फीसदी सरचार्ज था। मीटर रीडिंग कर बिलिंग होने के पंद्रह दिन अंदर बिजली बिल जमा नहीं करने पर डेढ़ फीसदी सरचार्ज लगेगा। दो माह से अधिक होने पर बिजली काटने की कार्रवाई करेगी। वहीं राज्य में अब तक रात के समय में उद्योग चलाने का फायदा मिलता था, लेकिन एक अप्रैल से दिन में उद्योग चलाने वाले को फायदा मिलेगा। स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने वाले उपभोक्ताओं को एक अप्रैल से तीन फीसदी छूट मिलनी शुरू हो जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि दुर्गावती जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।